कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच Bihar पहुंची केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की टीम ने माना है कि Bihar में कोरोना के संक्रमण को रोकने के लिए और जो टेस्टिंग की जा रही है या फिर जो उपाय किए जा रहे हैं वो पर्याप्त नहीं है। Bihar में जो सिस्टम अपनाया जा रहा है वो सही नहीं है और एक बार फिर Bihar को मुंबई और दिल्ली की तरह प्रक्रिया अपनानी होगी। उसी मॉडल्स के तहत वो कोरोना के संक्रमण पर लगाम लग सक, लगा सकते हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की टीम ने Bihar के स्वास्थ्य अधिकारियों को टी फोर पद्धति से इस पूरे कोरोना संक्रमण को रोकने की हिदायत दी है। दरअसल स्वास्थ्य मंत्रालय ने साफ तौर पर कहा है कि जो परिस्थितियां बन रही है, जो आने वाला समय है वो काफ़ी कठिन है और इस समय में टी फोर जो सिस्टम जिस मॉडल को मुंबई में और दिल्ली में अपनाया गया था, सबसे पहले ट्रेसिंग, टेस्टिंग, ट्रीटमेंट और ट्रैकिंग के जरिए ही इस समस्या का समाधान निकाला सकता है और कोरोना के बढ़ते संक्रमण को रोका जा सकता है।